हाय बच्चा लोगों, कैसे हैं आप? और मैं विनय गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने फेवरेट चैनल Kjb science easy learning। और आज बच्चा लोगों हम लेकर आए हैं आपके लिए क्लास टेंथ साइंस का बहुत इंपॉर्टेंट और टफ चैप्टर फिजिक्स का इलेक्ट्रिसिटी। बहुत इम्पोर्टेंस रखता है बोर्ड एग्जाम्स के लिए और काफ़ी अच्छे वेटेज हैं। तो चलिए बच्चा लोगों शुरू करते हैं। एनसीईआरटी से एक एक लाइन आप स्किप करेंगे तो आपकी वही लाइन बोर्ड में आने वाली है, फिर आप बाद में कहेंगे सर ये मेरा कट गया, तो आपको कोई भी मार्क्स नहीं कटवाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। बोलो बाबा अम्मा की जय। तो बच्चा लोगों, electricity has an important place in modern society. सबको पता है कि आजकल की लाइफ में इलेक्ट्रिसिटी के बिना लाइफ ही पॉसिबल नहीं है। पहले हुआ करता था गाँव में कि काफ़ी टाइम तक लाइट नहीं आ रही, बट अब ऐसा इमेजिन भी नहीं कर सकते। It is a controllable and convenient form of energy for a variety of usage in homes, schools, hospitals, industries and so on. तो what constitutes electricity? किससे क्या कैसे बनी है, क्या है, how does it flow in electric circuit, what are the factors that control और regulate the current through an electric circuit. तो इसी चैप्टर में बच्चा लोग हम यही पढ़ने जा रहे हैं और इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे heating effect of current and its application. Clear? तो चलिए बच्चा लोगों, सबसे पहला टॉपिक है दैट इज इलेक्ट्रिक करंट। ढंग से देखेंगे इलेक्ट्रिक करंट क्या कह रहा है। तो बच्चा लोगों, आपने एयर करंट और वाटर करंट के बारे में तो सुना होगा। एयर करंट जब हवा चलती है तेज़ी से, वाटर करंट वाटर की रिपल्स बनती हैं, वाटर में वेव्स आती हैं तब। We know that flowing water constitutes water current in rivers. Okay, पक्का जब वाटर फ्लो करता है तो वाटर करंट आती है रिवर में। इसी तरह electric charge flow through a conductor, जैसे metallic wire, we say there is an electric current in the conductor. तो जब भी चार्ज फ्लो होता है तो हम कहते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट है भाई लोगों। Okay, in a torch we know that the cells और battery when place in proper order provide flow of charge on electric current through the torch bulb to glow. आपने बचपन में भी प्रैक्टिकल किया होगा, एक टॉर्च का बल्ब लेते थे, एक सेल लेते थे, बाहर से कनेक्ट करके उस सेल को जलाते थे। तो यही लाइन यहाँ पर कह रहा है। तो we have also seen that the torch gives light only when it is switch on. Obviously torch तभी लाइट देगी जब स्विच ऑन होगा। What does a switch do? Switch का काम क्या है, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं। A switch makes a conducting link between the cell and the bulb. एक नंबर का क्वेश्चन पूछ सकता है यहाँ पे, वेरी इंपॉर्टेंट डालिए कि name the conducting link between the cell and the bulb. और कंडक्टिंग लिंक होती है बच्चा लोगों स्विच। आप स्विच ऑन करेंगे तो कंडक्शन स्टार्ट होगा, स्विच ऑफ कर देंगे कंडक्शन कट जाएगा। अब आता है बच्चा लोगों इलेक्ट्रिक सर्किट क्या है। तो देखिए बहुत अच्छी लाइन है, electric circuit a continuous and closed path of electric current. एक नंबर की डेफिनेशन ले लीजिए बोर्ड एग्जाम में, is called electric circuit. Clear? Now if the circuit is broken anywhere, कहीं से भी टूटा है तब इसे बोलेंगे हम क्या, ओपन सर्किट है ना। और the switch of the torch is turn off, the current stops flowing and the bulb does not glow, और दिस सर्किट इज कॉल्ड कौन सा circuit? Open circuit. Clear? How do we express electric current? Electric current कैसे एक्सप्रेस करेंगे, किस तरह से? तो इलेक्ट्रिक करंट क्या होती है बच्चा लोगों? This is the definition of electric current. Electric current is expressed by the amount of charge flowing through a particular area in unit time. तो एक नंबर का क्वेश्चन आता है, इलेक्ट्रिक करंट मतलब करंट को लिखते हैं हम किससे बच्चा लोगों? आई से। ओके, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे इसी चैप्टर में। तो एक नंबर में आएगा व्हाट इज इलेक्ट्रिक करंट, तो the rate of flow of electric charge, पक्का clear. In circuit using metallic wires electron constitutes the flow of charge. हम वायर यूज करते हैं ना, तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स का जो, अ, फ्लो होता है वही चार्ज का फ्लो बनाता है। However, electrons were not known at the time when the phenomena of electricity was first observed. जब पहली बार इलेक्ट्रिसिटी की फिनोमेना ऑब्जर्व हुई थी तो उस टाइम पे इलेक्ट्रॉन्स के बारे में कुछ भी नहीं पता था। Clear? So electric current was considered to be the flow of positive charges and the direction of flow of positive charge was taken to be the direction of electric current. पहले ही माना जाता था जब तक इलेक्ट्रॉन डिस्कवर नहीं हुए कि जो फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज है उसी की डायरेक्शन को हम इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। Conventionally in an electric circuit the direction of electric current is taken as opposite to the direction of flow of electrons which are negative charge. But जब इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हुए तब हमने, इंपॉर्टेंट लाइन है, तब हमने कहा कि इलेक्ट्रिक सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन हमेशा फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के डायरेक्शन के अपोजिट होगा। सबको समझ में आया बच्चा लोगों? तो इस पैरा में हमें जस्ट इंट्रोडक्शन दिया था करंट के बारे में। तो आइए बच्चा लोगों, अभी मैं बता रहा हूँ आपको क्या कह रहे हैं हम, इधर देखेंगे सारे बच्चों। In a net charge Q, तो आपको पता है current equals to charge upon time. Clear? ये फॉर्मूला है, न्यूमेरिकल्स बनता है इस फॉर्मूले पर। ओके, और I equals to Q upon T, और आई सबको पता है ऐसा unit of electric charge is coulomb, charge की यूनिट कूलम होती है। ओके, और एक नंबर का क्वेश्चन आता है कि वन कूलम में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो सबको पता है सिक्स इंटू टेन की पावर एटीन इलेक्ट्रॉन्स। क्लियर? और एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। क्लियर? पक्का? अच्छा, तो बच्चा लोगों एक नंबर का फिर अगेन क्वेश्चन आता है, छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट की जो यूनिट होती है दैट इज एम्पियर ए, और एक साइंटिस्ट था उसके नाम पे रखी हुई थी एंड्रे मैरी एम्पियर।
अब आता है पेपर में व्हाट इज़ वन एम्पियर, तो वन एम्पियर सबको पता होना चाहिए। इधर देखिए पक्का आएगा, I equals to Q upon T. I की जगह वन एम्पियर रखा, क्यू की जगह वन कूलम और टाइम की जगह वन सेकेंड। अब रटने की ज़रूरत नहीं है, ओके। और द डेफिनेशन देखिए, इधर कह रहा है one ampere is constitute by the flow of one coulomb of charge per second. जब वन कूलम चार्ज वन सेकेंड तक फ्लो हो तब करंट कितनी होगी, वन एम्पियर। एक नंबर का question, that is one ampere equals to one coulomb upon one second. एक नंबर का पक्का आता है। छोटी छोटी यूनिट्स भी होती हैं, पता होना चाहिए। वन मिली एम्पियर मैंने बोला जब भी मिली जाता है टेन की पावर माइनस थ्री होता है, और micro that is one micro ampere. एक एक नंबर ये आ सकते हैं क्वेश्चंस, टेन की पावर माइनस सिक्स एम्पियर। और अमीटर जो करंट होती है ना, करंट एम्पियर, उसको मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट्स होता है that is called ammeter. Current को मेजर करता है और ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज। किसमें कनेक्ट किया जाता है, सीरीज में, ओके, उस सर्किट के जिसमें हमें करंट मेजर करनी है। तो ये डायग्राम दिया हुआ है बच्चा लोगों, एक जिसमें आपको एक बल्ब दिख रहा है, ओके, ये अमीटर दिख रहा है, ढंग से सीखना है ना पक्का। और एक की दिख रही है और एक बैटरी दिख रही है। अब एक बात सीख लेना, डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। पॉजिटिव है ना, तो पॉजिटिव चली current, this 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 this, तो ये पॉजिटिव और दिस इज नेगेटिव। यहाँ पे मेंशन उल्टा कर देगा तो गलत डायरेक्शन हो जाएगी। तो देखिए पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव। सबको आया पक्का। Note that the electric current flows in the circuit from the positive terminal of the cells to the negative terminal cell through the bulb and ammeter. वही बात हमने बोली, सबको आ गया बच्चों। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। अब आता है एक न्यूमेरिकल, इजी है, सबको आना चाहिए, देखते हैं कैसे होगा। A current of 0.5 ampere is drawn by filament 10 minutes. Find the amount of charge. तो I equals to Q upon T और Q equals to I T, जोर जोर से I थी, Q I कितना है बच्चा लोगों, 0.5 एम्पियर है, तो एम्पियर ही होनी चाहिए, मिली होता तो एम्पियर में कन्वर्ट करते। सुन लिया करें मेरी बात ढंग से। और 10 मिनट्स से सेकंड में होता है, मिनट्स को जब सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो 60 से मल्टीप्लाई करते हैं और Q सॉल्व करके 300 that is coulomb. चार्ज की यूनिट कूलम होती है, सबको पता होना चाहिए। 300 कूलम सबको आया बच्चों। चलिए आगे, what does an electric circuit means अभी बताया था हमने, define the unit of current बताया था, calculate the number of electrons constituting one coulomb of charge. याद रखिए वन कूलम ऑफ चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, अभी बताया था six point two five into ten की पावर माइनस टेन की पावर एटीन। ये रहा देखिए, वैसे हम इसे न्यूमेरिकली भी निकाल सकते हैं। ओके, पक्का सबको आ रहा है बच्चों? तो चलिए नेक्स्ट आगे की ओर मूव करते हैं। ये रहा सिक्स इंटू टेन की power eighteen, six point two five into ten की पावर एटीन। अब बच्चा लोगों आप चाहें तो इस फॉर्मूले को I equals to Q upon T और Q equals to क्या रखेंगे, एन ई। ओके, और एन ई रखेंगे तो सॉल्व करेंगे तो I equals to N E upon T, पक्का आ रहा है ना। और वन कूलम है तो वन कूलम है, और वन कूलम में चार्ज निकालना है तो एन, एन की जगह नंबर और ई की जगह one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, सॉल्व कर लेना, आपका आ जाएगा। क्लियर आया पक्का? ये फॉर्मूला काम का है, इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल्स बनते हैं। चलिए आगे की ओर मूव करते हैं और next topic flow of charge inside a wire. More to know. How does a metal conduct electricity? You would think that a low energy electrons would have great difficulty passing through a solid conductor. आपको पता होना चाहिए बच्चे लोगों, आप सोचेंगे कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उन्हें बहुत डिफिकल्टी होती होगी सॉलिड कंडक्टर में से मूव करने के लिए। Inside the solids the atoms are packed together with very little spacing between them. Actual में जो एटम्स होते हैं बहुत बिल्कुल पास पास होते हैं सॉलिड्स के अंदर, इसलिए इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो। तो ये क्या कह रहा है सुनिए ढंग से। But it turns out that the electrons are able to travel through a perfect solid crystal smoothly and easily. आप सोच रहे थे कि नहीं मूव कर पाएँगे, बट यहाँ तो यार इलेक्ट्रॉन आसानी से मूव कर रहे हैं, almost as if they were in vacuum, मानो कि जैसे कि वैक्यूम में हो। The motion of electron in a conductor however is very different from that of charge in empty space. When a steady current flows through a conductor, the electrons in it move with a certain average drift speed. एक स्पीड से मूव करते हैं। One can calculate this drift speed of electrons for a typical copper wire carrying a small current. Clear? तो चलिए इसके आगे, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, आगे हम मूव करते हैं electric potential and potential difference. Important topic आ गया। करंट हम पढ़ चुके हैं, सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यस और नो बोलिए, फटाफट से बोलिए बच्चा लोग। तो what makes the electric charge to flow? Charge को फ्लो करने में कौन हेल्प कर रहा है? Let us consider the analogy of flow of water. आपको पता है पानी ऑलवेज वाटर किधर से किधर फ्लो होता है? High pressure to low pressure, high pressure to low pressure, ऊपर से नीचे। Charge do not flow in a copper wire by themselves. क्या कॉपर वायर में चार्ज अपने आप फ्लो होगा? No. Just as water in a perfectly horizontal tube does not flow. कोई एक, अ, पाइप है और पाइप जब तक अर्थ पर लेटा हुआ है, हॉरिजॉन्टल है, तो क्या उसमें से पानी होगा? हमें पाइप को उठाना पड़ता है ना, उठाना पड़ता है ना। सेम कहानी यही कह रहा है, if one end of the tube is connected to a tank of water kept at higher level such that there is a pressure difference between the two ends of the tube. और मैंने बोला water always flow from high pressure to low pressure. For flow of charge in a conducting metallic wire, the gravity of course has no role to play. But charge के लिए ग्रेविटी का कोई रोल नहीं कि हमने, अ, वायर को ऊपर ले गए, मैंने सर देखो देखो चार्ज फ्लो हो रहा है, नहीं होगा। तो इसमें केवल the electron move only if there is a difference of electric pressure called the potential difference. Electrons केवल तभी मूव होंगे जब वहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस होगा along the conductor. The difference of potential may be produced by a battery. Very important डाल देना कि पोटेंशियल डिफरेंस कौन क्रिएट करता है, that is battery और सेल। बैटरी सबको पता है क्या होती है, एक या एक से ज़्यादा सेल्स का group. The chemical action within a cell generate, oh my god very important डाल देना, वेरी इंपॉर्टेंट है, ए आर बनेगा। The chemical action within a cell generates the potential difference across the terminal of the cell. याद रखिए सेल कौन सी एनर्जी किसमें चेंज करता है, chemical energy to electrical energy. तो यही कह रहा है जो केमिकल एक्शन होता है सेल के अंदर वो पोटेंशियल डिफरेंस, अ, क्रिएट करता है टर्मिनल्स ऑफ सेल के। Even when no current is drawn from it, भले ही इसमें से कोई करंट ना निकाली जाए। When the cell is connected to a conducting circuit element, the potential difference sets the charge in motion. अगर हम किसी सेल को या बैटरी को सर्किट में कनेक्ट करते हैं तो पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से चार्ज मोशन में आ जाता है कंडक्टर में एंड प्रोड्यूसेस इलेक्ट्रिक करंट। तो बच्चा लोगों very important, very important line है, in order to maintain the current in a given electric circuit, किसी सर्किट में करंट को मेंटेन करने के लिए cell has to expend it chemical energy storage. Cell को अपनी जो एनर्जी है वो खर्च करनी पड़ती है, एक्सपेंस करना पड़ता है। तो ऑब्वियसली केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो we define the electric potential difference between two points in an electric circuit. Okay, कैसे, तो इधर देखिए, इधर तो बच्चा लोगों को डेफिनेशन सबको पता होनी चाहिए। तो इलेक्ट्रिक सर्किट में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, है ना, पक्का यूनिट पॉजिटिव चार्ज को मूव कराने में जो वर्क करना पड़ता है that work is called potential difference. तो ये this is the definition. Okay, तो the potential difference between two points in an electric circuit carrying some current as the work done to move a unit charge from one point to another point. मैं इजी लैंग्वेज में बोल दे रहा हूँ। द वर्क डन, सुनिए यहाँ से, the work done in moving a unit positive charge to another one point to another point in electric field. Clear? तो पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला हुआ V equals to W upon Q। सबको आया, बहुत इंपॉर्टेंट है पक्का। V W work, Q charge, V P D, okay. Potential difference, और पोटेंशियल डिफरेंस की यूनिट क्या होती है बच्चा लोगों? वोल्ट। और कौन से साइंटिस्ट के बाद इसका नाम पड़ा? Alessandro Volta, Italian physicist. One volt की डेफिनेशन आती है तो सबको आनी चाहिए वन वोल्ट की डेफिनेशन। वन वोल्ट, वी की यूनिट वन वोल्ट, वर्क की यूनिट वन जूल, रटना कुछ नहीं है यार। और वन कूलम की यूनिट, वन चार्ज की यूनिट वन कूलम। तो क्या डिफाइन हो गई अब? कौन कौन बच्चा करेगा? पक्का ले लो बोर्ड में एक क्वेश्चन। और इम्पोर्टेंट डेफिनेशन क्या आएगी? तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं V equals to J upon C। क्या डेफिनेशन आएगी बोलिए? तो when one joule work is done to bring a one, uh, one coulomb positive charge from one point to another point, then potential difference is said to be one volt. यही लाइन यहाँ पे लिखी हुई है। और वन वोल्ट सारा कुछ हमने पहले ही लिख दिया और वही लाइन आ गई है आपकी। और V equals to J C minus one. पक्का? बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। The potential difference is measured by means of an instruments called voltmeter. वहाँ पे अमीटर था, यहाँ वोल्ट मीटर, वहाँ पे सीरीज में था और ये पैरेलल में है। Across the point which the potential difference is to be measured. पक्का आया? यहाँ तक सबको आया कि नहीं? देखिए कितने क्विकली हमने यहाँ तक रिवाइज किया। पक्का बोलो बच्चों। चलिए तो एक दो न्यूमेरिकल करते हैं और ये क्वेश्चंस आते हैं। How much work is in moving a charge of two coulomb across two point potential difference twelve volt. आप सभी को पता है V equals to क्या होता है, W upon Q. W निकालना है, Q V not Q in Victoria. और Q कितना है बच्चा लोगों आपका two coulomb, that is twelve, that is twenty four joules. Unit जरूर लिखा करें, क्लियर। और ये क्वेश्चंस देखते हैं। Name a device that helps to maintain a potential difference across a conductor, that is cell और बैटरी। अच्छा क्वेश्चन है। What is meant by saying the potential difference between two point is one volt? अभी ऊपर बताया। How much energy is given to each coulomb of charge pass through a six volt battery. अब देखिए हमें वर्क निकालना है, एनर्जी मतलब वर्क, क्यू वी, क्यू कितना दिया हुआ है वन कूलम, वोल्टेज दिया हुआ है six, that is six volt, sorry six joules. सबको आगे मेरे बच्चों लोगों बोला करिए सिक्स जूल, पक्का बोलिए पक्का। चलिए तो नेक्स्ट आपका आता है circuit diagram. We know that an electric circuit 12.1 अभी हमने जो देखा था कंप्राइजेस सेल और बैटरी, अ प्लग की electric components connecting wire. It is often convenient to draw a schematic diagram in which different component और circuits are represented by symbols. तो अब हमें कुछ सिंबल्स आने चाहिए तभी तो हम सर्किट डायग्राम बना पाएंगे, और ये सिंबल्स आपको याद होने चाहिए। इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल है, this is battery, ओके बच्चा लोगों, बैटरी, बैटरी मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स। और देखिए ढंग से देखना, पॉजिटिव जो बड़ा वाला जो लाइन होती है पॉजिटिव और छोटी वाली नेगेटिव। अब देखिए एक सीरीज में जुड़े हुए हैं, यहाँ पे तीन सेल जुड़े हुए हैं, positive negative negative positive negative. Clear? अगर आप उल्टा कर देंगे तो वो गलत कहलाएगा। नेक्स्ट, प्लग की और स्विच दैट इज ओपन है तो इसमें कोई भी बीच में आपने देखा होगा डॉट नहीं है, और स्विच क्लोज्ड है प्लग की तो दैट इज डॉट लगा हुआ है। क्लियर? ओके। अब wire joint, this is the symbol of wire joint और this is the wire crossing without joining, पक्का आते हैं पेपर में। This is electric bulb, okay, this is resistance, resistance अभी आगे पढ़ेंगे, वेरिएबल रेजिस्टेंस और रियोस्टेट। देखिए ये दोनों एक ही चीज़ होती हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस और rheostat. This is variable resistance और रियोस्टेट, बोथ आर किसी भी तरीके से बना सकते हैं। इंपॉर्टेंट डालिए, काफ़ी बार आता है। दिस इज अ मीटर और दिस इज वोल्ट मीटर। यहाँ तक सबको आ गए कि नहीं आ गए? यस और नो बोलिए, पक्का आ गए। ये सर्किट में काम आते हैं, सर्किट डायग्राम में। तो चलिए सबसे पहला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया इस चैप्टर का, very important topic, that is Ohm's law. Is there a relationship between, हमने दो टॉपिक पढ़े अभी तक, करंट और पोटेंशियल डिफरेंस। क्या इन दोनों में कोई रिलेशन है? मैंने sir potential difference across a conductor and the current through it. तो चलिए एक एक्टिविटी देखते हैं। एक्टिविटी क्या है? ये एक्टिविटी अच्छी है, देखते हैं, करते हैं। Setup a circuit as shown in figure 12.2 आगे दिया है, consisting a nichrome wire X Y of length, okay, से 0.5 मीटर। नाइक्रोम वायर लिया, एक अमीटर लिया, एक वोल्ट मीटर लिया, चार सेल्स लिए 1.5 ईच। और नाइक्रोम किस किस के अलावा है, एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है, तो मैं आपको हिंट दे दे रहा हूँ, ट्रिक बता दे रहा हूँ। Nichrome, N I for nickel, C H R O मतलब chromium, okay, M for manganese, okay, और I for iron, iron, N, N for nickel, I for iron, C H मतलब क्रोमियम और एम एन। ये चार याद रखना, पक्का एक नंबर का पूछेगा तो मैंने बोल दिया तो 100% आएगा। ओके, नाइक्रोम। तो आइए क्या है एक्टिविटी, ये रही एक्टिविटी। तो नाइक्रोम वायर लिया हुआ है, चार सेल दिए हुए हैं 1.5 के। ये नाइक्रोम वायर है या मीटर है, और ये क्या है, की है, बैटरी, ये रही है ना, पक्का। अब देखिए पॉजिटिव, ये पॉजिटिव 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 और दिस इज पॉजिटिव। क्लियर। चलिए first use only one cell as the source in the circuit. केवल हमने पहले एक सेल लगाया, एक सेल।
Note the reading in the ammeter I, ammeter I में रीडिंग नोट करेंगे। Okay, for the current and the reading of the voltmeter B, इससे करंट की रीडिंग आएगी और इससे पोटेंशियल की रीडिंग आएगी, पोटेंशियल डिफरेंस की। ओके, पोटेंशियल डिफरेंस हमने इस वायर के एंड्स पे निकालना है। Tabulate them in table given. Next connect two cells. अब अभी तक हमने एक ही सेल कनेक्ट किया था, अब हमने दो सेल कनेक्ट कर दिए, तो पक्का दो सेल सीरीज में आ गए। अब दो सेल सीरीज में आ गए तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, बढ़ जाएगा। पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ेगा तो करंट भी चेंज होगी, है ना, पक्का पक्का। तो next connect two cells in the circuit and note the respective readings of ammeter and voltmeter through the nichrome wire and potential difference across the nichrome wire. Current भी निकाली और पोटेंशियल। नाउ अब हमने तीन सेल्स कनेक्ट कर दिए मैंने सर, और फिर रीडिंग नोट की। अब मैंने सर हमने चार सेल कनेक्ट कर दिए, फिर रीडिंग नोट की, तो चार बार रीडिंग आई one two three four. Current जो भी आई, पोटेंशियल डिफरेंस जो भी आया, और बी और आई का रेशियो आया। Plot a graph between V and I, और जब हमने बी और आई का ग्राफ बनाया तो ग्राफ आपका ऐसा आया, दिस इज वी और this is I. Straight line देख रहा है नहीं दिख रहा है आपको, स्ट्रेट लाइन है ना। अब स्ट्रेट लाइन आया तो in this activity you will find that approximately the same value for V upon I, मतलब हर बार चारों केस में वी और आई की वैल्यू क्या रही, रेशियो क्या रहा, same. Thus the V I graph is a straight line that passes through the origin of the graph. कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ओरिजिन से। Okay, thus V upon I is a constant ratio. तो इसी बात को दिमाग में, अब ये एक्टिविटी सबको समझ में आई कि नहीं, कितनी अच्छी एक्टिविटी, कुछ भी पूछ सकता है इसके बेस पे क्वेश्चंस वगैरह, अब क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, है ना। तो चलिए बच्चा लोगों, तो in 1827 a German physicist George Simon Ohm find out the relationship between the current I and flowing in metallic wire and the potential difference across its terminal. तो उसने क्या बोला कि the potential difference across the ends of given wire in electric circuit is directly proportional to the current at constant temperature. मतलब V is directly proportional to I. तो बच्चा लोगों V is equals to I R, this is the Ohm's law, very very important. V equals to I R और V upon I equals to R, R is the constant और R constant का नाम होता है resistance. R is a constant for a given metallic wire at a given temperature and is called its resistance. Ohm's law सबको आ गया। It is the property of conductor to resist the flow of charge. अब पेपर में एक अलग से पूछ लेता है कि what is resistance, तो resistance is the property of conductor to resist the flow of charge. सबको आया डेफिनेशन, पक्का आ रहा है मेरे बच्चों, कितनी अच्छी तरह से समझ में आया ना, पक्का। चलिए आगे मूव करते हैं। दो, अ, through its, its SI unit of ohm, resistance की एसआई यूनिट पक्का एक नंबर का पूछेगा तो R equals to V upon I. Unit क्या होती है बच्चा लोगों, ओम, इसकी यूनिट वोल्ट, इसकी यूनिट एम्पियर। तो अगर हम one ohm equals to one V upon one A, मतलब ohm equals to V A minus one, ऐसे भी कह सकता है। पक्का आया? तो बच्चा लोगों ऐसा यूनिट क्या हो गई, तो डिफाइन करने आएगा वन ओम। तो वन ओम को कैसे डिफाइन करेंगे, ये सारा कुछ मैंने बता दिया आपको। तो one ohm when okay current flow through a wire is 1 ampere and the potential difference across the ends of wire is 1 volt, then resistance will be 1 ohm. सबको आगे कि नहीं आगे पक्का? तो ये definition, if the potential difference across the two ends of conductor is 1 volt and the current through is 1 ampere, then the resistance R of conductor is 1 ohm. पक्का ले लीजिए पेपर में, इंपोर्टेंट डाल दिया मैंने, पक्का 1 ohm 1 volt 1 ampere. Okay चलिए, it is obvious from equation 12.7, 12.7 this one I equals to V upon R that the current through a resistor is inversely proportional to resistance. Common sense दिख रहा है, I equals to V upon R. Okay, तो I और R एक दूसरे के क्या हो गए, inversely proportional. Okay, if the resistance is double the current get half. अगर रेजिस्टेंस डबल करेंगे तो ये हाफ हो जाएगा। यस और नो बोलिए, पक्का। In many practical cases, it is necessary to increase or decrease the current in an electric circuit. बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट वाली एक एक number line. A component used to regulate current without changing the voltage source is called variable resistance या रियोस्टेट। ये ले लो एक नंबर की लाइन और वेरी इंपॉर्टेंट डाल देना, पक्का आती है। What is rheostat? तो रियोस्टेट is a component या device used to regulate current without changing the voltage source is called variable resistance. In an electric circuit, a device called rheostat is often used to change the resistance in the circuit. Okay, rheostat का काम क्या है? रेजिस्टेंस को चेंज करना होता है। तो दोनों काम आ गए, वेरिएबल रेजिस्टेंस और रियोस्टेट। बहुत इंपॉर्टेंट डाल देना बच्चे लोगों ये दो lines. Now electrical resistance of conductor with the help of following activity. आइए चलिए एक एक्टिविटी देखते हैं, एक्टिविटी 12.2, बहुत अच्छी एक्टिविटी है, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए तो चलिए बच्चा लोगों, activity 12.2, take a nichrome wire. Nichrome wire बहुत अच्छा लग रहा है इसको, नाइक्रोम वायर सबको पता है रजिस्टर्स होता है एक, है ना, अलॉय होता है। A torch bulb, a 10 volt bulb, एक टॉर्च का बल्ब और एक 10 वोल्ट बल्ब। देखिए टॉर्च का बल्ब है और एक 10 वाट का बल्ब है। And ammeter 0 to 5 ampere range का अमीटर लिया है, एंड प्लग की and some connecting wires. Set up the circuit by connecting 4 dry cells of 1.5 each in series with the ammeter. ये चार सेल्स लगे हुए हैं, आपको देख रहे हैं, एक बैटरी हो गई जिसमें चार सेल आपके 1.5 वोल्ट के लगे हैं। टोटल कितने वोल्ट हो गए? 6 वोल्ट।
Clear? Leaving a gap in series with the ammeter, leaving a gap XY in the circuit as shown in figure 12.4. अब आओ, हमने ये जगह छोड़ी ना यहाँ पे एक्स और वाई। अब इस सर्किट को कंप्लीट करने के लिए हमने क्या लिया, complete the circuit by connecting the nichrome wire in the gap X Y. इस वायर को उठा के हमने इस गैप में लगा दिया। यस और नो बोलो। Okay, plug the key, note down the ammeter reading. Plug मतलब स्विच ऑन कर दिया और अमीटर रीडिंग को नोट डाउन किया। अमीटर रीडिंग यहाँ पे आई। यस और नो बोलो बच्चा लोगों। Ammeter reading I, take out the key from the plug, फिर मतलब वापस की। Note, always take out the key from the plug after measuring the current through the circuit. जैसे ही हमने यहाँ पे अमीटर से रीडिंग कर लेते हैं तो हमें हर बार की को प्लग आउट कर देना चाहिए, मतलब स्विच ऑफ कर देना चाहिए। Okay, replace the nichrome wire with the torch bulb. अब बिना सर हमने टॉर्च बल्ब लगाया है यहाँ पे, समझ में आ रहा है ना मेरी सबकी बात, सबको सबको आ रही नहीं आ रही, सबको आ रही ना मेरे बच्चों, है ना। टॉर्च बल्ब लगाया, फिर हमने रीडिंग ली, find the current through it by measuring the reading of ammeter. अब हमने फिर स्विच ऑफ किया, मतलब की को प्लग आउट किया, और फिर हमने इस बार क्या लगाया, टेन वॉट बल्ब लगाया विनय सर, टेन वॉट बल्ब लगाया in the gap X Y. Are the ammeter readings different for different components? क्या इन तीनों के लिए जो अमीटर की रीडिंग आई है वो तीनों के लिए सेम या डिफरेंट आई है? बोलो बच्चों लोगों। Okay, what do the above observation indicate? चलिए अभी बताते हैं। You may repeat this activity by keeping any material component in the gap. Observe the ammeter reading in each case, analyze the observation. In this activity, we observe that the current is different for different components. Common sense है यार, इसके लिए, इसके लिए और इसके लिए, इन तीनों के लिए करंट डिफरेंट आएगी। Okay, why do they differ? क्यों? तो certain components offer an easy path for the flow of electric current while the other resist the flow. मतलब कुछ कंपोनेंट ऐसे होते हैं जो करंट को आसानी से फ्लो होने देते हैं और कुछ कहते हैं ना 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 रुक जा, हम नहीं फ्लो होने देंगे। क्लियर? तो we know that motion of electron in an electric circuit constitutes an electric current. आप सभी को पता है इलेक्ट्रॉन के मोशन से, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन से ही तो इलेक्ट्रिक करंट पैदा होती है, पता है था ना अभी। The electrons however are not completely free to move within a conductor, but electrons है वो टोटली फ्री नहीं होते कि आसानी से बिल्कुल फ्रीली घूम लें। They are restrained by the attraction of the atoms among which they move, क्योंकि उन पर ये एक ए आर ले लीजिए, इस पर ए आर, क्योंकि उन पर अट्रैक्शन लगता है उन एटम्स के द्वारा जिन एटम्स के बीच में वो मूव कर रहे हैं। Thus motion of electrons through a conductor is retarded by its resistance. इसलिए इलेक्ट्रॉन के मोशन को रुकावटें मिलती हैं रेजिस्टेंस के द्वारा। A component of given size that offers a low resistance is a good conductor. वो कंपोनेंट जिसका रेजिस्टेंस लो होगा वो गुड कंडक्टर होगा, और जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, a conductor having some appreciable resistance is called resistors, और component that offers a higher resistance is called poor conductor, and insulator of the same size offers even higher resistance. तो हमने चार चीज़ें पढ़ी बच्चा लोगों। एक तो क्या पढ़ा, गुड कंडक्टर, ढंग से सीखना है ना, रजिस्टर है ना, और हमने पढ़ा पुअर कंडक्टर, और बच्चा लोगों हमने पढ़ा दैट इज इंसुलेटर। इन सब में से सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस किसका हुआ, हायर रेजिस्टेंस, इनका रेजिस्टेंस हाई। सबसे कम किसका होगा, रेजिस्टेंस वेरी लो। ओके, और आपका बच्चा लोगों याद रखिए अच्छा खासा गुड रेजिस्टेंस और पुअर कंडक्टर है, इनका रेजिस्टेंस ओके क्या होगा, हायर, और इनका हाईएस्ट। समझ में आया? चलिए, तो ये अच्छी लाइंस थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब आइए factors on which the resistance of a conductor depends. एक और एक्टिविटी आ गई, इंपॉर्टेंट, देखते हैं इस एक्टिविटी को। यहाँ तक सबको समझ में आ रहा है बच्चा लोगों? यस और नो बोलिए। क्लियर? आपको सब चीज़ें समझ में आ रही ना? ये चीज़ें कभी समझ में नहीं आती हैं अगर आप नहीं पढ़ रहे होंगे, गड़बड़ हो जाएगी और पेपर में क्वेश्चंस आएंगे। एक्टिविटी देखते हैं इसको। Complete an electric circuit consisting of a cell, cell and ammeter, ammeter, okay, nichrome wire of length L, mark 1, जरा मार्क 1, ओके, प्लग की, प्लग की shown in figure 12.5, clear? Okay, चलिए बच्चा लोगों करंट फ्लो कराते हैं, देख लिया करो, पॉजिटिव से नेगेटिव, तो पक्का ये पॉजिटिव इधर नेगेटिव इधर। अब क्या कह रहा है, now plug the key, note the current in the ammeter. Plug on किया, अमीटर में रीडिंग नोट की। Replace the nichrome wire, another nichrome wire of same thickness but twice the length, that is 2L, okay, and mark 2। अब हमने इस बार देखिए, ये तो था सीधा सीधा है ना पहला वायर, अब हमने दूसरा वायर लिया है, देख रहे हैं यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ से और यहाँ तक ख़त्म हो रहा है। लेंथ कितनी है बच्चों लोग, थिकनेस सेम है बट लेंथ कितनी है, डबल। ओके, अब नाउ फिर हमने मीटर रीडिंग नोट की, फिर हमने विनय सर क्या लिया, तीसरा वायर लिया। इस बार वायर था वो थिकर नाइक्रोम वायर था, सेम लेंथ का था, पहले वाले का सेम लेंथ का बट थिकर था। थिकर वायर है जो लार्ज क्रॉस सेक्शन एरिया, मतलब मोटा ज़्यादा होगा। फिर हमने रीडिंग नोट ली थर्ड वाले से, फिर विनय सर हमने क्या किया, instead of taking a nichrome wire इस बार हमने कनेक्ट कॉपर वायर लिया। ओके, कनेक्ट कॉपर वायर लिया। Okay, let the wire be of the same length and same area of cross section as that of first nichrome wire. Note the value of current. Notice the difference. तो does the current depend on the length of conductor? Yes. Does the current depend on the area of current? बिल्कुल सही बात। ये एक्टिविटी समझ में आई कि नहीं? तो आपने पहला ए वायर, दूसरा ए वाला वायर और तीसरा दिस वायर, चौथा दिस वायर, ये तीनों जो पहले, दूसरे और तीसरे वायर थे वो तीनों नाइक्रोम के थे। ओके, अंतर क्या था वो मैंने बताया आपको। और चौथा वायर जो था वो कॉपर का था, जो कि पहले के जैसा था बट मटेरियल अलग था। यहाँ तक सबको समझ में आया पक्का? तो it is observe that the ammeter reading decreases to one half when the length of wire is doubled. मतलब R is directly proportional to L. Okay, तो जब लेंथ डबल की तो रेजिस्टेंस क्या हो गया डबल, और current is inversely proportional to R. R, R double हुई तो करंट क्या हो जाएगी हाफ। ये लाइन वो बोल रहा है। The ammeter reading is increased when the thicker wire of the same material in the same length is used in the circuit. R is inversely proportional to area. Thickness बढ़ी, रेजिस्टेंस कम होगा, और रेजिस्टेंस कम होगा तो करंट बढ़ जाएगी। तो वही सेम लाइन बोल रहा है। A change in ammeter reading observed when a wire of different material of same length and same area of cross section is used. On applying Ohm's law we observe that, ये आ गई वही लाइन जो मैंने बोली, resistance of conductor depends on the length, cross section area and nature of material. Okay, पक्का? तो याद रखिए resistance is directly proportional to its length and inversely proportional to the area of cross section. दोनों को कंबाइंड करेंगे तो R is directly proportional to L upon A, R equals to rho L upon A. Mummy ने बनाए गरम गरम छोले, हम जोर जोर से बोले आर इक्वल्स टू रोले, अरे आर इक्वल्स टू रोले, अरे आर इक्वल्स टू रोले। Rho, rho is the constant of proportionality and is called the electrical resistivity of the material, या स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी कहते हैं, याद रखना, भूल मत जाना। स्पेसिफिक रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी सेम थिंग। ओके, और R is the resistance. Clear? It is a characteristics property of the material. सबका ये मटेरियल की करेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी है। और रेजिस्टेंस में हमने क्या लिखा था अभी मैंने बताया था आपको, है ना। चलिए देखते हैं, वो लाइन आपको दिखा दूं मैं।
<clears throat> ये रहा, it is a property of conductor. Clear? चलिए तो बच्चा लोगों नेक्स्ट आ जाइए इधर, characteristics property of material, the metals and alloy. एक नंबर का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रख लेना, ये वेरी इंपॉर्टेंट डाल देना, लिख लेना। The metals and alloy है वेरी लो रेजिस्टिविटी। मेटल्स और अलॉय की रेजिस्टिविटी बहुत कम होती है। ए आर आया है इस पर, बहुत बार आया है। In the range of ten is the power minus eight ohm metre to ten की पावर माइनस सिक्स ओम मीटर, याद रख लेना, very important. They are good conductor of electricity. Metals alloy की रेजिस्टिविटी कम है इसलिए वो गुड कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के। Insulator like rubber and glass have resistivity of the order of, ये पूरा नोट डाउन कर लीजिए फटाफट से। ओके, रेजिस्टिविटी कितनी होती है बेटा इंसुलेटर की, रबड़ और ग्लास की, ten to twelve to ten to seventeen. इसलिए इनका क्या होता है, करंट बिल्कुल भी फ्लो नहीं होता, बहुत कम होता है। Both the resistance and resistivity of material vary with temperature. याद रखिए रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टिविटी टेम्परेचर के संग भी चेंज होती है। सबको आया, ए आर आ सकता है। Reveals that table 12.2 resistivity of an alloy is generally higher than that of its constituent metal. एक नंबर का ए आर आया जी, पक्का ले लो आप इस लाइन को। अलॉय की रेजिस्टिविटी हमेशा मेटल के, अ, मेटल जो जिस मेटल से अलॉय बना है उससे ज़्यादा होती है, इंपॉर्टेंट डाल देना। Alloy do not oxidise readily at high temperature. जो अलॉय होते हैं ना, नाइक्रोम वगैरह के अलॉय हैं, वो आसानी से बर्न नहीं होते हैं। For this reason they are commonly used in electrical heating devices like electric iron, toaster etcetera. पक्का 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 हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा। टंगस्टन क्यों बल्ब बनाने के काम आता है? For filament of electric bulb, whereas copper and aluminium are generally use for electrical transmission wire. तो क्यों कॉपर क्यों आता है? क्योंकि गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। और टंगस्टन क्यों आता है? क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट है और इजीली ऑक्सीडाइज भी नहीं होता। और इलेक्ट्रिक आयरन वगैरह टोस्टर के हीटिंग एलिमेंट किसके बने होते हैं? अलॉय के बने होते हैं। तो ये लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं बच्चा लोगों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये सबको आ गया, पक्का आ गया ना? तो ये देखिए कुछ कंडक्टर्स, अलॉयज और इंसुलेटर सबके क्या दिए हुए हैं, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी। इनकी रेंज क्या दिख रही है आपको? टेन की पावर माइनस एट। इनकी क्या दिख रही है? टेन की पावर माइनस सिक्स। इनकी आपको दिख रही है, देखिए अभी मैंने बोला था टेन की पावर ट्वेल्व से टेन की पावर सेवनटीन।
तो जिसका रजिस्ट इस पे क्वेश्चन आ सकता है, केस स्टडी आ सकता है, टेबल बेस्ड क्वेश्चंस आ सकता है कि इन सब में इंसुलेटर कौन होगा जिसकी रजिस्टिविटी सबसे ज़्यादा होगी। ओके, और अलॉयज क्या होंगे जिनकी रजिस्टिविटी कंडक्टर से क्या है आपकी कम है। ओके, पक्का देखिए ten minus eight, ten minus six, minus eight sorry, conductors की ज़्यादा है, अलॉयज की देखिए तो रजिस्टिविटी ज़्यादा होती है अलॉयज की, ये लिखा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, मैं ग्रीन से वो कर दे रहा हूँ। अरे यार बहुत मोटा है, wait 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 wait, yes. Resistivity of an alloy is generally higher than that of its constituent metal. एक नंबर का ए आर ले लीजिए पक्का। हाईलाइटर कौन सा होता है पता ही नहीं कौन सा होता है हाईलाइटर। चलिए तो ये सबको आ गया। चलिए तो बहुत important, you need not memorize this value, ये कह रहा है बस इससे हमें ये पता चलता है कि कौन इंसुलेटर है, कौन अलॉय है और कौन कंडक्टर है। यहाँ तक सबको आ गया कि नहीं आ गया, क्लियर। तो आइए कुछ न्यूमेरिकल्स हैं, इजी न्यूमेरिकल्स हैं, देखते हैं न्यूमेरिकल्स को। इधर how much current will an electric bulb draw from a 220 volt source if the resistance of bulb filament 1200। बहुत ईजी है। तो हमें निकालना क्या है, current I equals to V upon R, value put करेंगे, वी कितना दिया हुआ है 220 वोल्ट, आर कितना दिया हुआ है 1200, डिवाइड कर लेंगे कितना आ जाएगा 0.18 ampere. Clear. If the resistance, okay, how much current will an electric heater coil draw from a, if the resistance of heater coil is 100 volt? Same question दो दो बार पूछा, इसमें क्या पूछा है current, okay I V upon R, NCERT है, कुछ भी पूछ सकती है आपसे, 220 upon 100, okay that is 2.2 ampere. Note the difference of current drawn by an electric bulb and electric heater from the same 220 volt source. Okay, मतलब कह रहा है कि हमने दोनों की करंट नोट किया है ना, दोनों का पोटेंशियल सेम था और जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा था उसकी करंट कम आई, जिसका रेजिस्टेंस कम था उसकी करंट ज़्यादा आई, मतलब ये कहना चाह रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The potential difference between the terminal of an electric heater is 60 volt when it draws a current of 4 ampere from the, तो आगे कह रहा है बच्चा लोगों, what current will the heater draw if the potential difference increase to 120 volt. या तो आप ऐसा करो, इस क्वेश्चन को दो तरीके से निकाल सकते हैं, आई दिया हुआ है, वी दिया हुआ है, आर निकाल लो, है ना, पक्का, आर तो सेम रहेगा है। <clears throat> तो दो तरीके से कर रहा हूँ मैं, दोनों तरीके करके दिखा रहा हूँ। फर्स्ट मेथड देखते हैं क्या कह रहा है।
R equals to V upon I, V हो गया कितना, दैट इज सिक्सटी, आई कितना फोर, दैट इज कितना आ गया फिफ्टीन ओम। अब रेजिस्टेंस सेम रहेगा क्योंकि हीटर सेम है, है ना, <clears throat> पक्का। अब हमें क्या निकालना है, current I equals to V upon R, V कितना हो गया आपका वन ट्वेंटी और आर कितना हो गया <clears throat> पंद्रह, दैट इज कितना आ गया एट एम्पियर। बच्चा लोगों आप चाहें तो सेकंड मेथड से भी कर सकते हैं, वो डायरेक्ट इजी रहेगा। और इजी क्या रहेगा कि जब आपका पोटेंशियल डिफरेंस डबल हो रहा है, क्लियर, पक्का बोलो, तो करंट भी डबल हो जाएगी क्योंकि I is directly proportional to V, potential difference double हो रहा है टू टाइम्स, तो आई भी कितना हो जाएगा टू टाइम्स। तो पहले आई कितना था फोर एम्पियर, तो बाद में आई कितना हो जाएगा एट एम्पियर, डबल हो गया। बट आपके पास दोनों तरीके बता दिए मैंने, जिस तरह से करना है उस तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं बच्चा लोगों। <coughs> अच्छा क्वेश्चन है, resistance of metal wire of length one metre is twenty six ohm at twenty degree Celsius. If the diameter of the wire is 0.3 mm, what will be the resistivity of the metal at that temperature? Using table 12.2, predict the material of the wire. अच्छा, मटेरियल तो ऐसे कुछ क्वेश्चन नहीं पूछता, आपको बस क्वेश्चन निकालना है। क्या निकालनी है, रेजिस्टिविटी। तो रेजिस्टिविटी आपको पता है R equals to rho L upon A, rho equals to R A upon L. Clear. तो बच्चा लोगों आर कितना दिया हुआ है हमें, resistance twenty six, area pi R square, pi की value three point one four, cross section area मतलब थिकनेस, थिकनेस मतलब सर्कल, सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर, और डायमीटर दिया हुआ जीरो पॉइंट थ्री, हमें चाहिए था आर, है ना, तो डायमीटर क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, है ना। तो आपको पता है R equals to D upon two, सबको पता है ना, है ना। तो पाई डी स्क्वायर है ना अपॉन फोर हो जाएगा, डी अपॉन टू का होल स्क्वायर करेंगे तो, और एल कितना दिया हुआ है, एल जो भी दिया वैल्यू पुट करेंगे, twenty six into three point one four, diameter है zero point three M M, M M को कन्वर्ट करते हैं टेन की पावर माइनस थ्री मिलीमीटर में, मिलीमीटर को मीटर में। और नीचे क्या दिया हुआ है, लेंथ फोर तो है ही है, लेंथ कितनी दी हुई है <clears throat> wire of, length of one metre. बस सॉल्व कर लेंगे, आंसर दिया हुआ है इसने, सॉल्व करके this is one point eight four into ten power minus six. और टेबल में एक इसका दिया हुआ है मैंगनीज का, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक क्वेश्चन सबको आ गया, अच्छा क्वेश्चन है, टफ क्वेश्चन है, कैलकुलेशन होती है, पेपर में आता है।
<coughs> सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताइए, पक्का? चलिए नेक्स्ट बच्चा एक और क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालिए। A wire of given material having length L and area of cross section A has a resistance of 4 m. What will the resistance of another wire of the same material having length L by 2 and area of cross section 2A? समझिए ढंग से, आंसर मत देखिए, इधर देखिए। एक वायर है, ओके, लेंथ कितनी है एल और एरिया कितना है, लेंथ एल और एरिया ए। अब कह रहा है इसका रेजिस्टेंस दिया हुआ है हमें 4 ओम, क्लियर। अब हमसे कह रहा है what be the resistance of another wire of same material, material same है, लेंथ एल बाई टू है, आधी लेंथ, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन उसने कर दिया डबल, तो मोटापा डबल हो गया, लेंथ एल बाई टू और एरिया टू है। सीधा सीधा एक वायर को उसने क्या कर दिया, फोल्ड कर दिया है, <clears throat> तो लेंथ हाफ एरिया डबल। तो अब हमसे कह रहा है इसका रेजिस्टेंस निकालिए कितना होगा, हमें नहीं पता, आर निकालना है। तो पहले बच्चा लोगों ऊपर आ जाइए, R equals to rho L upon A, clear, पक्का। तो आर ये हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा, R equals to R one मान लो इसे, रो की जगह रो रखो और एल अपॉन ए की जगह क्या रखो, एल की जगह क्या रखेंगे आप, एल बाई टू, ओके, और ए की जगह क्या रखेंगे, टू ए। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम ना हो तो आपको वन बाई फोर, ये फोर नीचे आ गया ना, और rho L upon A, rho L upon A की जगह मैं आर रख सकता हूँ, तो R one equals to one upon four into R, और आर की वैल्यू कितनी थी फोर, तो R one equals to one upon four into four, R one equals to one ohm. Clear, सबको आ गया। अच्छा क्वेश्चन डाल देना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए ओके, कर लिया करें क्वेश्चंस, आपको क्लियर हो जाएँगी सारी चीज़ें। नेक्स्ट है, आ जाइए कुछ क्वेश्चंस <clears throat> देखते हैं। On what factor does the resistance of conductor depend, मैंने आपको चारों बताया, length, area of cross section, nature and temperature. Will current, ये अच्छा क्वेश्चन है, will current flows more easily through a thick wire और thin wire of the same material when connected to same source. आपको पता होना चाहिए R is inversely proportional to area. Thick wire होगा, थिक वायर रेजिस्टेंस क्या होगा, लेस, क्रॉस सेक्शन एरिया ज़्यादा होगा पक्का, आई क्या होगा, मोर, करंट और रेजिस्टेंस इनवर्स। तो थिक वायर में करंट ज़्यादा फ्लो होगी तो याद रखिए थिक वायर आएगा इसका आंसर, थिन वायर में कम होगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Let the resistance of an electric component remain constant while the potential difference across the two ends of component decreases to half of its former value. तो आपको पता है करंट पे क्या असर पड़ेगा, I is direct to V, V जब हाफ हो रहा है तो करंट भी हाफ हो जाएगी। क्लियर? देखिए इजी हो गया। <coughs> Why are the coils of electric toaster and electric irons made of an alloy rather than a pure metal? Very important डाल देना, क्योंकि एक तो अलॉय की रेजिस्टिविटी ज़्यादा होती है, high resistivity, higher resistivity, okay, पहला। दूसरा बच्चा लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी जो है हाई टेम्परेचर पर ऑक्सीडाइज नहीं होते, डोंट ऑक्सीडाइज इजीली। ऑक्सीडाइज का मतलब बर्न नहीं होते। अच्छा क्वेश्चन है, पक्का आता है, हंड्रेड परसेंट डाल देना। Which among iron and mercury is a better conductor, table देख के पता करना पड़ेगा। Which metal is material is the best conductor, तो आप टेबल देखना, ऑब्वियसली जिसका बेस्ट बेटर कंडक्टर वो होगा जिसका <clears throat> जो रेजिस्टिविटी है वो कम होगी, है ना, और बेस्ट मतलब जिसकी सबसे कम होगी वो बेस्ट होगा, पक्का। चलिए तो अब आता है resistance of a system of resistors. अब हम कॉम्बिनेशंस पढ़ने जा रहे हैं और कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ तक का सबको समझ में आया कि नहीं आया बताइए। तो बच्चा लोगों इस तरह से हमें पूरा काम करना है, दम से पढ़ना है, और अच्छा लगता है तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, और बच्चों को जो पढ़ने वाले हैं उनको शेयर करिए, बेकार बच्चों को कुछ नहीं होगा। बट एक एक लाइन हमने क्लियर की और देखिए एक एक लाइन आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट पार्ट में हम इलेक्ट्रिसिटी का दूसरा portion series and parallel combination and power and heating effect लेके आएँगे। क्लियर? बोलो बाबा अम्मा की जय। गुड नाइट बच्चा लोगों को, बाय बाय।